तो चलो प्यारे बच्चे इस वाले सवाल को देखो कि इसमें क्या कहा जा रहा है। देखो अगर इसमें ये कहा जा रहा है कि एक AC source is connected to a capacitor C, ये पूरा एक capacitor है, थ्री डी डायग्राम यहाँ दिखाया है, और ये जो बैटरी है ये एसी सोर्स है। एसी सोर्स मतलब E E is equal to E naught sine omega T, ठीक है ना। ई नॉट क्या है, E R M S maximum value है, ई आर एम एस हमने लगा दिया यहाँ पे। तो अगर हमने लगा दिया तो ये कहते हैं ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी डिक्रीज करते हो। जो फ्रीक्वेंसी है अगर मैं सोर्स का डिक्रीज करता हूँ तो ये जो capacitor है जो कैपेसिटिव रिएक्टेंस ऑफर करता है, कैपेसिटिव रिएक्टेंस, उसकी वैल्यू क्या होती है। तो आप सबको पता होगा कि अगर आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करोगे तो कैपेसिटिव रिएक्टेंस की जो वैल्यू होती है X C is equal to one upon omega C, one upon omega मतलब टू पाई फ्रीक्वेंसी सी। तो अगर फ्रीक्वेंसी कम करोगे तो एक्स सी की जो वैल्यू है वो कांस्टेंट नहीं रहेगी, इंक्रीज करेगी। ये तो बात अपना क्लियर हो गया। तो फर्स्ट ऑप्शन गलत है और इंक्रीज करेगी तो ये डिक्रीज दिया तो सेकंड भी गलत है। डिस्प्लेसमेंट करंट क्या होता है, देखो जब कभी भी हम यहाँ से बैटरी को कनेक्ट करते हैं तो capacitor के प्लेटों के बीच, प्लेट ए और प्लेट बी के बीच, मतलब इस रीजन में, इस रीजन में एक करंट फ्लो होती है due to change in electric field और इलेक्ट्रिक फ्लक्स, जो कि चार्ज फ्लो की वजह से नहीं होती है, उसको हम बोलते हैं conduction displacement current ID. I hope कि आपको पता होगा। तो आपको ये भी पता होगा कि यहाँ जो कंडक्शन करंट होती है, जो चार्ज की वजह से फ्लो होती है, वो capacitor के प्लेटों के बीच नहीं होती है, ज़ीरो होती है, क्योंकि मटेरियल मीडियम नहीं है, वो वायर में होती है। तो वायर में कंडक्शन करंट होती है। हम सबको पता है कंडक्शन करंट और डिस्प्लेसमेंट करंट आपस में हमेशा बराबर होते हैं, ठीक ना। तो यहाँ पर बराबर कैसे हो सकता है कि यहाँ पर जो भी करंट है वो कंडक्शन करंट के फॉर्म में है इलेक्ट्रॉन के, वहाँ डिस्प्लेसमेंट करंट ज़ीरो है, और यहाँ पर जो भी करंट है वो डिस्प्लेसमेंट करंट के फॉर्म में capacitor के प्लेटों के बीच और कंडक्शन करंट ज़ीरो है, ठीक है ना। तो आईसी बराबर होता है आईडी के, ये बात हमें ध्यान रखना है कि ये यहाँ पर जो है इसकी कंटिन्यूटी होती है, जितनी मतलब आ, दे, देखो capacitor के प्लेटों के बीच जितनी आईडी है उतनी वायर में क्या है आईसी है, तो मैग्नीट्यूड में दोनों यहाँ से बराबर हो गए। तो एक काम करते हैं, डिस्प्लेसमेंट करंट इंक्रीज होगा तो क्या, जब रेजिस्टेंस, जब कैपिटल एक्स सी बढ़ेगी तो करंट आ, इसमें आई आर एम एस जो करंट की वैल्यू है I R M S, V R M S, यहाँ से वी आर एम एस और डिवाइड बाई एक्स सी। तो जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी घटाओगे वैसे एक्स सी की वैल्यू क्या होगी, एक्स सी की वैल्यू तो इंक्रीज कर रही है, तो करंट की वैल्यू क्या हो रही है, करंट की वैल्यू डिक्रीज कर रही है, ठीक है ना। तो करंट की वैल्यू अगर यहाँ पे करंट की वैल्यू डिक्रीज करेगी। तो जो कन्वेंशनल करंट है वायर में वो डिक्रीज करेगी, तो जो कैपेसिटर के प्लेटों के भी डिस्प्लेसमेंट करंट है वो भी डिक्रीज करेगी, क्योंकि ये दोनों मैग्नीट्यूड में बराबर होते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ सी ऑप्शन सही नहीं है, डिस्प्लेसमेंट करंट विल डिक्रीज।